बीमारी और दवा की जानकारी के लिए हमारे यूट्यूब चैनल पर बहुत-बहुत स्वागत है आपका थाइराइड रिपोर्ट थाइराइड आजकल आम बीमारी हो गई है हर दस में से 4 लोगों को इस बीमारी से पिरित होना पड़ता है थाइराइड हर्मोन शरीर में मेडावारिम्स को रेगूलेट करता है इस प्रिकरिया में आप जो खाना खाते हैं वो उज़ा में बदल जाता है शरीर इस उज़ा का इस्तमाज पूरे सिस्टम को चलाने के लिए करता है थाइराइड बहले ही आम बीमारी हो लेकिन अभी भी बहुत सारे लोगों को इसकी जानकारी नहीं है कई लोग जब थाइराइट का टेस्ट कराते हैं तो इसकी रिपोर्ट में आने बाले medical terms के बारे में जानकारी नहीं होती है थाइराइट की टेस्ट रिपोर्ट में T1, T2, T3, T4 और TSH जैसे terms लिखे होते हैं जिसके बारे में आम लोगों को पता नहीं होता है अगर आप टेस्ट कराया है तो हम आपको थाइराइट की रिपोर्ट में आने बाले इन नम्बरों के बारे में बता रहे हैं जिससे आप अपनी रिपोर्ट के बारे में थोड़ा बहुत समझ सकते हैं थाइराइट में T0, T1, T2, T3, T4 और THS क्या होता है थाइराइट की रिपोर्ट में लिखे गए ये नम्बर्स थाइराइट के लिविल का पता लगाने के लिए होते हैं टेस्ट में आने वाले नम्बर्स से ही ये पता चलता है कि आपकी थाइराइट ग्रंती कितने अच्छे से काम कर रही है T0, T1 और T2 अगर आपकी रिपोर्ट में ये नम्बर्स आते हैं तो ये हार्मोन्स पिक्रियास और थाइराइट हार्मोन्स के बाइप्रोडेक्ट है ये थाइराइट हार्मोन्स रिसेप्टर पर काम नहीं करते हैं और ये पूरी तरह से इन एक्टिवेट रहते हैं अब आईए T3 के बारे में जानते हैं T3 टेस्ट थाइराइड में T3 टेस्ट ट्राइओडियो थाइरोनिन लेविल का टेस्ट होता है आमतोर पर जब T4 और THS के बाद हाइपो थाइराइडिस्ट की आशंका होती है तो इस टेस्ट को कराने के लिए डॉक्टर्स कहते हैं आप में से किसी में ओवर एक्टिव ठाइराइड ग्रेंड्स के लक्षर होते हैं तो भी डॉक्टर्स T3 करवाते हैं T3 की नॉर्मल रेंज 100 से लेके 200 NGDL होती है अगर आप इससे ज्यादा उसमें पाया जाता है तो ये ग्रेस्व नामक बीमारी के संकेद देता है ग्रेस्व नामक बीमारी क्या है इसके बारे में हम आपको वीडियो के लास्ट में बताएंगे अभी हम जानते हैं T4 के बारे में T4 स्वस्ट वैक्ति के शरीर में थाइराइड T3 और T4 हार्मोंस सही रहता है अगर ये घटा बढ़ता रहता है तो या घट बढ़ जाए तो परेशानी की बात है इन दोनों लेविल को शरीर में TSH हार्मोंस कंट्रोल करता है जिसे थाइराइड सिस्टिम लेटिंग हार्मोंस कहते हैं ज्यादे तर T4 और THH TSH को साथ में कराया जाता है T4 को थाइरॉक्सिन टेस्ट कहते हैं T4 का हाई लेविल ओवर एक्टिव थाइराइड ग्रेंड की और इशारा करता है थाइराइड की बीमारी में T4 की नॉर्मल रेंच महिलाओं में 0.4 से लेकर 4.0 ML के बीच और पुरुशों में 0.5 से लेकर 4.11 ML के बीच होनी चाहिए स्वास्त वैक्ति के शरीर में थाइराइड T3 और T4 हार्मोंस सही रहता है अगर ये घट बढ़ जाएग तो परेशानी की बात होने लगती है THS टेस्ट इस टेस्ट के जरिये बलड में थाइराइड सिस्ट्मिलेटिंग हार्मोंस की जाश करते हैं इस से थाइराइड ग्रेंड के बारे में पता लगाया जाता है कहीं थाइराइड ग्रेंथी अंडर एक्टिव या ओवर एक्टिव तो नहीं है शरीर के लिए ये दोनों ही स्थती खतलनाग होती है THS की नॉर्मल रिंच 0.4 से लेकर 4.0 MLU upon L के बीच होती है अगर THS का लेविल 2.0 से ज्यादा है तो अंडर एक्टिव थाइराइड यानि हाइपो थाइरेजिम बढ़ने का खत्रा होता है हाइपो थाइरेजिम का मतलब यह है अगर किसी का थाइराइड लेविल घटता है तो उसको हाइपो थाइरेजिम कहा जाता है और किसी का लेविल बढ़ता है नॉर्मल रेंज से अगर किसी का लेविल बढ़ता है तो उसको हाइपर थाइडाइजम कहा जाता है तो इस जगा जब हम जब की THS का काम इस तर ओवर एक्टिव थाइडाइड की निशानी है फ्रेंड्स जैसा कि हमने आगे बताया था ग्रैसिव नामक बीमारी क्या होती है ग्रैसिव रोग एक आउटो अमून विकार है ये थाइडाइड गिरन्थी को प्रभावित कता है इससे बीमारी में थाइडाइड गिरन्थी अती सक्रिय हो जाती है इसे इन नामों से भी जाना जाता है तो फ्रेंड्स ये थे इस वीडियो पर कुछ टिफ्स उम्मित करता हूं कि आपको थाइराइड की जो हमने रिपोर्ट जांच जो आती है उसके बारे में जानकारी दिये अगर इस चांच में नौर्मल रेंज से बढ़ता है तो उसको हाइपो थाइराइडिस्म कहा जाता है और अगर ये नौर्मल रेंज से नीचे रहता है तो हाइपो थाइराइडिस्म कहा जाता है तो इन दोनों में ही अगर ये घटता या बढ़ता है दोनों में ही इसको अगर आती है रिपोर्ट में ये चीज़ तो दोनों में ही प्रोब्लम देगी जाती है इसका मतलब ये कि वो बंदा वो पेशेंट थाइराइड का शिकार है तो इसको डॉक्टर के दोरा कुछ दबाईया दी जाती है जोके इसको कंट्रोल किया जाता है तो फ्रेंट्स मैं एक वीडियो बनाई है उसका लिंक में अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा अगर किसी को थाइराइड की शिकायत होती है तो उसमें कौन सी दबा दी जाती है तो हमने इस वीडियो पर इस टॉपिक पर भी एक वीडियो बनाई है जागर आप दे